जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम महेश कुमार वर्णवाल का जो सार संग्रह है उसका Biology पढ़ रहे हैं। तो ध्यान से देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है ये किसी भी एग्जाम के लिए। आज जो हमारा एक्सरसाइज है, जीवन की उत्पत्ति से संबंधित प्रमुख सिद्धांत एवं जैव विकास। पहला प्रश्न है यहाँ पे, जीव विकास को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया था? लेमार्क ने। लेमार्क, जीन बोप्टिस्ट डी लेमार्क। आप लेमार्क याद रखो। जीव विकास को सर्वप्रथम किसने परिभाषित किया था? लेमार्क। वैज्ञानिकों ने आधुनिक मनुष्य का अंतिम पूर्वज किसे माना है? क्रो-मैग्नॉन। क्रो-मैग्नॉन को आधुनिक मनुष्य का अंतिम पूर्वज माना है। वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम लगभग कितने वर्ष पूर्व हुआ था? दो अरब वर्ष पूर्व। दो अरब। विकासवाद का सिद्धांत डार्विन ने दिया था। थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन काफी इंपॉर्टेंट है। विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया? चार्ल्स डार्विन ने। विकास का प्रमुख कारक क्या है? प्राकृतिक वरण। प्राकृतिक वरण, नेचुरल सिलेक्शन। विकास की उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादक माना जाता है ब्रिज को, ह्यूगो डी ब्रिज। ब्रिज याद रखिएगा। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का परिवर्तक किसे माना जाता है? ब्रिज को। आर्कियोप्टेरिक्स जुरेसिक युग का सबसे प्राचीन पक्षी है जो सरीसृप व पक्षी वर्ग के मध्य की कड़ी है। काफी इंपॉर्टेंट है। उस पक्षी का नाम क्या है? आर्कियोप्टेरिक्स। ये किस युग का है? जुरेसिक युग का है। साथ ही वो सरीसृप और पक्षी दोनों के मध्य का कड़ी है, मतलब ये दोनों के बीच में आता है। मैमथ किस जीव का पूर्वज है? हाथी का। हाथी के पूर्वज का नाम है मैमथ। पृथ्वी पर सबसे पहले किस जीव की उत्पत्ति मानी जाती है? नील हरित शैवाल का। नील हरित शैवाल। शीत ऋतु में पशुओं के प्रसुप्ति काल को क्या कहते हैं? हाइबरनेशन। हाइबरनेशन। किस जीव में स्नायु तंत्र यानी नर्वस सिस्टम तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता? यह है तारामीन। स्टारफिश का हिंदी होता है तारामीन। तो स्टारफिश में क्या होता है? नर्वस सिस्टम तो होता है पर उसमें मस्तिष्क नहीं होता। जीवाणु में किस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं? Seventy S. Seventy S ribosome पाया जाता है। डायनासोर सरीसृप वर्ग में आते हैं। इसका उदय मोनोजाइक युग में हुआ था। ये मोनोजाइक युग याद रखिएगा, इसी में डायनासोर था।
नील हरित शैवाल जीवाणु तथा कवक में लवक नहीं पाया जाता, बल्कि लोमिली के आकार की यह रचना पाई जाती है। वो क्या है? वो है क्रोमोटोफोर्स। क्रोमोटोफोर्स। किन पौधों में जाइलम वाहिकाओं का अभाव होता है? अनावृत बीजी या, या एवं टेरिडोफाइट्स। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जाइलम होता है पौधे में जल ले जाता है तो उसका अभाव होता है अनावृत बीजी एवं टेरिडोफाइट्स में। पांच जगत वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया था? हिट, हिकेटर ने, हिकेटर। जंपिंग जीन की खोज किसके द्वारा किया गया था? मैकक्लिंटॉक के द्वारा, मैकक्लिंटॉक। कौन सा क्षार डीएनए और आरएनए दोनों में पाया जाता है? एडिनिन, ग्वानिन और साइटोसिन। एडिनिन, ग्वानिन और साइटोसिन। ऐसे कौन से उड़ने वाले जीव हैं जो पक्षी वर्ग में नहीं आते? चमगादड़। चमगादड़ नहीं आता। चमगादड़ को उड़ने की कीट एवं क्षमता होते हुए भी पक्षी वर्ग के अंतर्गत नहीं शामिल किया जाता, बल्कि इसे स्तनपायी वर्ग में सम्मिलित किया जाता है। किसको? चमगादड़ को। वह समूह जिसके जंतु प्रायः रात्रिचर होते हैं, जो रात को घूमता है, वो है मच्छर, चमगादड़ और उल्लू। अब यहाँ पे कुछ नाम दिया गया है और उसका वैज्ञानिक नाम दिया गया है। तो मानव का होमोसेपियंस, तेंदुआ पेंथेरा पार्डस, पेंथेरा पार्डस, बाघ का पेंथेरा टिग्रिस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शेर का पेंथेरा लियो, सा शेर, तेंदुआ, बाघ सब में पेंथेरा ग्रुप ही है। और इधर पार्डस था तेंदुआ में, बाघ में टिग्रिस और शेर में लियो। मटर का काफ़ी पूछा जाता है, पाइसस एस्टाइवम, पाइसस सॉरी पाइसम एस्टावम, बिल्ली का फेलिस कैट्स, फेलिस कैटस, मेढक राना टिग्रीना, राना टिग्रीना, धान का ओराइजा एस्टाइवा, धान का ओराइजा एस्टाइवा, सरसों ब्रेसिका कंपेस्ट्रस, ब्रेसिका कंपेस्ट्रस, चना का सिसिर एरिएटिनम, चना का सीसर एरिएटिनम, गेहूं का होता है ट्रिटिकम एस्टिवम, ट्रिटिकम एस्टिवम, गाय, गाय का होता है बॉस इंडिकस, बॉस इंडिकस, आम का Mangifera indica, Mangifera indica. Comment box में आपको कुछ और बताना है, जैसे कि मेढक का, मेढक और मोर का, ये दोनों भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलो मैं बता देता हूँ। मोर का तो पावो क्रिस्टेटस, पावो क्रिस्टेटस और मेढक का राना टिग्रीना, राना टिग्रीना, ये सब भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक एवं अप्रकाशिक अभिक्रिया क्लोरोप्लास्ट में कहाँ संपन्न होता है? तो ग्रेना और स्ट्रोमा में, ग्रेना और स्ट्रोमा।
मोलास्का संघ के कुछ जंतु में नीले और हरे रंग का रक्त किसके कारण होता है? तो होमो या सनीन के कारण। रक्त में जो भी कलर होगा वो हीमो से ही स्टार्ट होगा, जैसे हीमोग्लोबिन से लाल होता है तो नीला और हरा किसके कारण होता है? हीमो या सनीन के कारण। आगे यहाँ पे एक लाइन दिया गया है कि मानव हृदय का बायां नीलल प्रकोष्ठ पूर्णतः ऑक्सीजनकृत और महाधमनी जो होता है महाधमनी में और संपूर्ण शरीर को भेजता है। मतलब जो हमारे शरीर का अगर ये मान लो हृदय है तो इसमें जो बायां निलय है, इस साइड वाला, यहाँ पे दो होता है, यहाँ पे हाँ, तो ये निलय जो होता है इससे ऑक्सीकृत रक्त मतलब जिसमें ऑक्सीजन होता है वो महाधमनी पूरे शरीर में पहुंचाता है। इसका मतलब यही हुआ। आगे आपका है कवक और उच्चतर पादपों की जड़ों के मध्य कौन सा क्रियात्मक सहचर्य पाया जाता है? कवक मूल। कवक मूल। ईस्ट और मशरूम किस प्रकार के होते हैं? फफूंद टाइप के, फंगस होता है ये। कपास में पाया जाने वाला प्रमुख घटक है सेलुलोज। सेलुलोज। लाइकेन किससे निर्मित होता है? कवक और शैवाल से। कवक और शैवाल से। जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग पुष्प होता है। बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, इंपॉर्टेंट सब होता है पर आपको पुष्प पे टिक करना होता है। क्लोरोफिल के निर्माण में कौन सा तत्व महत्वपूर्ण होता है? मैग्नीशियम। मैग्नीशियम। अधिकांशतः कीट किसके द्वारा श्वसन करते हैं? वातक तंत्र द्वारा। वातक तंत्र द्वारा। कुनेन आवृत बीजी पादप का उदाहरण है जो सिनकोना नामक पादप की छाल से प्राप्त होता है तथा यह मलेरिया के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है। सिनकोना के छाल से बनता है कुनेन। सेब में पाया जाने वाला लाल रंग जो होता है वो होता है एंथोसाइनिन के कारण। एंथोसाइनिन। टमाटर में लाल रंग किसके कारण होता है? तो लाइकोपीन, लाइकोपीन की उपस्थिति के कारण। सहतूत के फल का वैज्ञानिक नाम जो है वो सेरोसिस है, सोरोसिस। सर्पों का विष ग्रंथि जो वेनोम ग्लैंड होता है किसके समान होता है? कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथि के समान। निम्पे, निम्पेथिस खासियाना नामक पौधे मुख्यतः भारत के किस राज्य में पाए जाते हैं? मेघालय। मेघालय। चट्टानों पर उगने वाले पादप क्या कहलाते हैं? शैलोद्भिद। शैलोद्भिद। घटपर्णी कीटभक्षी पादप के अंतर्गत आता है, जिसका अच्छा पीचर प्लांट है ये घटपर्णी, ये कीट पक्षी पादप के अंतर्गत आता है, जिसकी पत्तियों में पूर्ण क्या होता है? फलक घट होता है, घड़े के समान होता है, मतलब इस टाइप का होता है और वो बंद हो जाता है। कौन सा प्राणी अपने आंत में जल का संग्रह करता है? ऊंट। सबसे बड़ा अकशेरुकी जीव कौन सा है? कोलो, कोलोसल स्क्विड। कोलोसल सॉरी कोलोसल स्क्वाड। आगे लीची के फलों को किस शाखा के अंतर्गत रखा जाता है? एक बीजी बेरी, एक बीजी बेरी। हल्दी पौधे के तने से प्राप्त होता है तथा उसका खाने वाला हिस्सा प्रकंद कहलाता है। लाल मिर्च किसकी उपस्थिति के कारण तीखा होता है? कैप्सेन, कैप्सेसिन के कारण, कैप्सेसिन। सबसे बड़ा स्तनपायी जीव है ब्लू व्हेल, व्हेल। रेशम का कीड़ा अपने जीवन काल में किस अवस्था में वाणिज्यिक तंतु उत्पन्न करता है? प्यूपा अवस्था में, प्यूपा अवस्था। गर्म रुधिर वाले या समतापी जंतु के शरीर का तापमान कितना होता है? सदैव एक समान होता है, एक समान। समुद्री घोड़ा किस प्रकार के जीव का उदाहरण है? मछली घोड़ा, मछली घोड़ा, सी हॉर्स। वह कौन सा स्तनपायी है जो अंडा देता है लेकिन बच्चा नहीं? एकिडना, एकी, एकिडना। जानने की इच्छा प्रकट करना तथा गूढ़ चिंतन और मनन करना मनुष्य को वानर गुण से अलग करता है। मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी कोशिका जो है वो शुक्राणु है, शुक्राणु। सील किस वर्ग का प्राणी है? स्तनपायी है, स्तनपायी। कॉर्क किस पेड़ में पाए जाते हैं? क्वेकर्स में, क्वेकर्स। डॉल्फिन किस वर्ग के अंतर्गत आता है? स्तनपायी, स्तनपायी। अफीम मॉर्फिन पोस्ते के पौधे के अधपके फल से प्राप्त होता है। अफीम और मॉर्फिन पोस्ते के पौधे के अधपके फल से प्राप्त होता है। गन्ने के रोपर में किसका भाग का प्रयोग होता है? तना का, तना। लहसुन के गंध का कारण है सल्फर यौगिक की उपस्थिति, सल्फर। शुष्क जलवायु के अनुकूलित पेड़ पौधे को कहते हैं मरुद्भिद, जैरोफाइट। तो यहाँ पे लिखा है जल और स्थल दोनों में रहने वाले जीव को उभयचर कहा जाता है और इसका एग्जाम्पल यहाँ पे मेढक, कछुआ, सांप ये सब होता है। आगे अधिपाप, अधिपादप अन्य पौधे पर क्यों निर्भर होते हैं? यांत्रिक सहारे के लिए, यांत्रिक सहारे के लिए। टिक और माइट किस जीव वंश से संबंधित है? मकड़ी वंश से, मकड़ी। जुगनू की चमक किस एंजाइम के कारण होता है? ल्यूसीफेरस के कारण, ल्यूसीफेरस। सन हेम्प रेशे किससे प्राप्त किया जाता है? फ्लोएम से, फ्लोएम। लैग हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है? लेग्यूम मूल ग्रंथि में, लेग्यूम मूल ग्रंथियों में। डार्विन की पुस्तक on the origin of species कब प्रकाशित हुई थी? वर्ष अठारह सौ उनसठ। जैव विकास के पक्ष में किस स्रोत से प्रत्यक्ष प्रमाण प्राप्त होता है? जीवाश्मों से, जीवाश्म। जीवों के विकास के संदर्भ में कौन सा अनुक्रम सही है? सेलामेंडर, अजगर और कंगारू। किन कशेरुकों जीव के कंकाल पूर्णतः अनुपस्थित होते हैं? सरीसृप का। कॉकरोच और सिल्वर फिश में किस प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? खुला परिसंचरण तंत्र, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। स्तनपायी भ्रूण के उत्सर्जनीय पादप किसके द्वारा उत्सर्जित होते हैं? अपरा, अपरा, पेसेंटा। चमगादड़ कौन सा प्राणी है? कैसा प्राणी है? नियत तापी है, वार्म ब्लडेड।
विज्ञान की पोलियंटोलॉजी नामक शाखा के अंतर्गत जीवाश्मों का अध्ययन करते हैं, पेलियंटोलॉजी के अंतर्गत। सबसे बड़ा और सबसे तेज गति से दौड़ सकता है वो पक्षी है शुतुरमुर्ग, जो उड़ नहीं सकता। नमक युक्त मिट्टी में उगने वाला जो होता है उसको हेलोफाइट कहते हैं, हेलोफाइट। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका नामक परजीवी मानव के अंग में पाया जाता है, ये आंख में पाया जाता है, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। लिग्निन नामक पदार्थ जो होता है वो जाइलम ऊतक पर जमा होता है। डीएनए संश्लेषण तथा हिस्टोन प्रोटीन कोशिका चक्र में किस प्रवस्था में बनते हैं? एस प्रवस्था में। वह जीव जिसका महत्व डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में किया जाता है, डाइटम। डाइटम। पपीते का पीला किस रंग के कारण होता है? केरिका जेनिथ की उपस्थिति के कारण। पौधे के किसके भाग से हल्दी प्राप्त होता है? तना से। तना। किस शैवाल से आयोडीन का निर्माण होता है? लेमी, लेमिनेरिया नामक शैवाल से। लेमिनेरिया नामक शैवाल से। वे जीवाणु जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिक में परिवर्तित कर देता है वह है नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु। नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु। अधिक नमक वाले अचार में जीवाणु जीवित नहीं रह पाते क्योंकि ये जीव द्रव्य कुंचित होकर मर जाते हैं। कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन। तालाबों और कुओं में किस जंतु को छोड़ने से मच्छर का नियंत्रण में मदद करता है? तो वह गैम्बूसिया फिश। गैम्बूसिया देने से मच्छर को वो मार देता है। बिस्फेनॉल ए क्या है? ये खाद्य संवेष्टन सामग्री विकास के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन है। मृदा के प्रयोग के बिना केवल खनिज युक्त सहायता से अगर पौधे उगाएंगे उसको हम हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। हाइड्रोपोनिक्स। प्रतिजैविकों मुख्यतः प्राप्त होता है जीवाणु से। जीवाणु। ईस्ट कोशिका में कौन सा विहार होता है, मतलब एंजाइम होता है? तो वो होता है जै, जाइमेस। जाइमेस। जब एक ही जीन दो या दो से अधिक भिन्न भिन्न लक्षणों के साथ नियंत्रित करता है तो उसे हम कहते हैं बहुप्रभावित का नियम। बहुप्रभावित का नियम। क्यूनीन किसकी छाल से प्राप्त होता है? सिनकोना के छाल से। क्यूनीन। मेंडल ने अपने वंशानुगति नियम, जो रूल्स ऑफ इसका हेरिडिटी है, को प्रतिपादित करने के लिए किस पौधे का प्रयोग किया था? मटर के पौधे का, garden pea. Gregor John Mendel 1822 से अठारह सौ चौरासी ईस्वी में आधुनिक अनुवांशिकी का जनक कहा जाता था। किसको? ग्रेगर मेंडल को। सूखा सहिष्णुता से संबंधित हार्मोन है एवासिसिक एसिड। अधिकांश एंजाइम विकार जो होता है किस में अधिक सक्रिय होता है? 20 से 35 डिग्री सेल्सियस। अगर यहाँ पे लिखा गया सीप, घेंघा, स्क्वाड, कोड़ी, ऑक्टोपस, कटल फिश और मोलास्का संघ, ये सब मोलास्का संघ के प्रमुख जीव हैं। आगे आपका कोशिका दिया गया, उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।